हेलो बच्चों, welcome in Charak Medical and NCERT classes. This is your chemistry teacher Shubham Kaushik. Today we will discuss the question number one from the chapter Organic Chemistry, some basic principle and technique. तो NCERT chemistry exercise solution हमारी ये चल रही है, NCERT 200 days challenge series चल रही है। इसमें 200 दिन के अंदर NCERT line by line करनी है हमें और NCERT exercise solution complete करना है। What are hybridization states of each carbon atom in the following compound. तो पता ही है आपको हाइब्रिडाइजेशन के लिए हम क्या करते थे, ये एक तो sigma bond plus lone pair. तो पता ही है आपको, अगर फोर होता था इसका तो हम क्या लिखते थे, एस पी थ्री, थ्री था तो एस पी टू, टू था तो एस पी। ठीक है, तो ज़रा एक बार इनकी शक्ल देख लो, C H two C O. तो हमने इस तरह से हाइब्रिडाइजेशन देख लिया कि सी, एक मिनट ये कर लेते हैं, ठीक है। तो C H two double bond में तो काउंट करते नहीं थे, double bond C double bond O, C H two C O. तो ज़रा ये फर्स्ट कार्बन है, ये सेकंड कार्बन है। तो कार्बन फर्स्ट की बात करें हम, तो कार्बन फर्स्ट का मतलब है कितने बॉन्ड बना रहा है, एक ये हाइड्रोजन, एक ये हाइड्रोजन और दो बॉन्ड ये बने हुए हैं, यही तो बने हुए हैं। तो एक दो तीन, तीन के लिए क्या लिखते थे हम, एस पी टू। तो कार्बन टू की बात करें तो एक ये बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड, एक ये सिग्मा बॉन्ड, टू टू के लिए मतलब कि एस पी हाइब्रिडाइज। ठीक है, तो यहाँ पर लिख लो आप sigma plus lone pair is equal to, अगर फोर के लिए हमें क्या लिखना है एस पी थ्री, थ्री के लिए क्या है एस पी टू और टू के लिए क्या है एस पी। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो आप। तो ये है C H three C H double bond C H two. तो सी एक ये सी एच थ्री और क्या है C H double bond C, ये एच हो गया, ये एच हो गया। तो अगर हम फर्स्ट कार्बन की बात करें तो फर्स्ट कार्बन में एक दो तीन और चार, चार के लिए मतलब कि S P three. Second carbon की बात करें एक बॉन्ड ये सिग्मा, दो और तीन सिग्मा, तो इसका मतलब तीन का मतलब क्या हो गया एस पी टू। और अगर हम इसकी बात करें तो एक सिग्मा, दो सिग्मा और तीन सिग्मा, मतलब तीन मतलब कि एस पी टू, ये भी एस पी टू हाइब्रिडाइज। ठीक है बच्चों, चलो अब हम बात करते हैं C H three C double bond O और ये क्या है C H three, C H three C double bond O C H three. तो ये ये कितने बॉन्ड बना रहा है, एक दो तीन चार, चार के लिए ये वाला कौन सा कार्बन हो गया एस पी थ्री, और ये भी चार बॉन्ड बना रहा है सिंगल बॉन्ड, तो ये क्या हो गया S P three, sigma bond बना रहा है ना। और ये एक सिग्मा, दो सिग्मा और ये तीन सिग्मा, तीन सिग्मा के लिए एस पी टू। आसान है बहुत ज़्यादा, सिंपल समझ में आ गया होगा। चलो ऐसे ही लास्ट देख लो जरा, C H two double bond C H और ये सी एन, ये सी एन में तीन बॉन्ड बनते हैं। तो जरा इस कार्बन वन की बात करें तो दो सिग्मा और एक ये तीन सिग्मा, तो तीन सिग्मा का मतलब एस पी टू। इस सी एच की बात करें तो एक सिग्मा और एक दो सिग्मा और एक ऊपर हाइड्रोजन लगवा तीन सिग्मा, तो ये भी एस पी टू। और ये बात करें एक सिग्मा और प्लस दूसरा सिग्मा, बाकी तो क्या है ये पाई बॉन्ड है, तो पाई बॉन्ड का मतलब ही नहीं है, तो टू के लिए एस पी, ठीक है। और ये बेंजीन है सी सिक्स एच सिक्स, तो इसमें क्या है, इसमें तो सारे एस पी टू होते हैं, तो आपको पता ही होगा। तो एक बार देख लो ज़रा कैसे, भाई देखो ये बेंजीन रिंग बनाते हो आप, ये बेंजीन रिंग, ये बेंजीन रिंग, ये बेंजीन रिंग, ये हाइड्रोजन लगे हुए होते हैं, सी सिक्स एच सिक्स है ना, ये हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ये हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ये हाइड्रोजन। तो इस कार्बन की बात कर रहे हैं मान लो हम, ए ये इस कार्बन की, तो एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, तीन बॉन्ड के लिए तीन सिग्मा का मतलब कि एस पी टू। ऐसे इसी कार्बन के लिए बात करेंगे तो एक सिग्मा, दो सिग्मा और तीन सिग्मा मतलब कि एस पी टू। और इसकी बात करें इस कार्बन के लिए एक सिग्मा, दो सिग्मा और ये तीन सिग्मा मतलब एस पी टू। समझ में आया बच्चों?